आ, सर बताइए, मार्केट पे तो हम देख रहे हैं कि आ, जैसे आपने शुरुआत में कहा भी था कि थोड़ा सा यूफोरिया कम होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन निफ्टी में हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे करके हर हाई लेवल्स पे कुछ जो नए रिकॉर्ड लेवल्स हैं वो बनाने का सिलसिला जारी है। तो ये जो मार्केट में हम देख रहे हैं कि इतना यूफोरिया देखने को मिल रहा है, भले ही लार्ज कैप्स में है, कोई ऐसा स्टॉक जो आपके रडार पे है जहाँ पे आप खरीदारी करने की राय दे रहे हो सर?
देखिए, वैल्यूएशन कंफर्ट तो बहुत ज़्यादा नहीं है इन लेवल्स पे, तो बहुत कम स्टॉक्स दिख रहे हैं। लेकिन ये जो आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसमें लंबी अवधि का निवेश के लिए नहीं, मैं short term to medium term हो सकता है डेफिनेटली, क्योंकि ऑलरेडी बढ़ चुका है स्टॉक काफ़ी निचले स्तरों से, और तो इसलिए मैं कहूँगा कि जो है एकदम शॉर्ट टू मीडियम टर्म ध्यान रखें और बहुत ही कम स्टॉप लॉस दिया गया है आपको। JSW Infra की मैं बात कर रहा हूँ, पहले भी हम बात कर चुके हैं इसके ऊपर। इसमें तीन सौ बत्तीस रुपये के टारगेट हो सकते हैं। तीन सौ चौबीस रुपये का जो है, जो दो सौ चौबीस रुपये मैंने गलती से लिख दिया था, आप उसको करेक्ट कर लें।
हम्म।
तीन सौ चौबीस रुपये का स्टॉप लॉस होगा और तीन सौ बहत्तर तक के टारगेट हो सकते हैं। कंपनी जो है सेकंड लार्जेस्ट पोर्ट जो है इंडिया में है, और इंडिया के जो दोनों तरफ जो कह लें कि eastern side and western side जो भी सी शोर हैं वहाँ पर इनके हैं, तो इनको काफ़ी लाभ हो सकता है। जो इकोनॉमिक एक्टिविटी अगर बढ़ती है उसका backed by good promoter, JSW group के प्रमोटर हैं, तो इस स्टॉक में जो है, जो है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है एटलीस्ट इन मीडियम टर्म। लेकिन अगर कभी भी बड़ी गिरावट आए, क्योंकि इस तेजी में ज़्यादा नहीं चला, लास्ट क्वार्टर के नंबर्स उतने ज़्यादा अच्छे नहीं थे, लेकिन मुझे लग रहा है कि लॉन्गर टर्म अपॉर्चुनिटी अगर कोई भी बड़ा फॉल होता है तो आप ध्यान रखें।
हम्म।
ये समझ लीजिए एक तरह का ट्रेडिंग मिक्स कॉल है। फंडामेंटल अच्छे हैं बट थोड़े से बढ़े हुए हैं, उस लिहाज से हमने काफ़ी शॉर्ट टर्म के लिए कॉल दिए हैं।
हम्म। बिल्कुल बढ़े हुए हैं, क्योंकि इस साल अगर आप देखेंगे सत्तावन परसेंट स्टॉक चल चुका है और एक साल में भी देखें तो दो गुना से ज़्यादा हो चुका है। एक सौ चौहत्तर रुपये का अपमूव स्टॉक में ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। लेकिन हाँ, जैसे सर ने कहा कि रिजल्ट्स आने के बाद कुछ खास नहीं देखने को मिला, एक महीने में आप देखेंगे तीन परसेंट के आसपास की गिरावट ही हुई है। तो यहाँ से अगर कोई बड़ा करेक्शन होता है तो स्टॉक में आपको खरीदारी करने की राय होगी लंबी अवधि के लिए। इनफैक्ट इसमें न्यूज़ फ्लो भी काफ़ी पॉजिटिव है। JSW Infra पे अगर आप देखें तो फिच ने जो उनकी रेटिंग है आ, उसको रिवाइज करके डबल बी प्लस किया है, आउटलुक पॉजिटिव रखा है। उस वजह से कल हमने देखा था स्टॉक में काफ़ी अच्छा मूव बनता हुआ दिखा था। इनफैक्ट एक जेफरीज की रिपोर्ट भी आई है सर इसमें, जिसमें उन्होंने स्टॉक के लिए तीन सौ पचहत्तर रुपये का टारगेट दिया है, इस पर कवरेज शुरू करी है। तो तीन सौ पचहत्तर रुपये का टारगेट वो कह रहे हैं कि एक साल में आता हुआ दिखेगा। जो आपने टारगेट दिया है तीन सौ बहत्तर का, इनके आसपास ही है। कितने समय की आप बात कर रहे हैं, ड्यूरेशन क्या रखनी होगी सर?
देखिए, मैंने कहा कि short term to medium term रखें। मोमेंटम को के लिहाज से आप देखें इस स्टॉक में कि कोई भी मोमेंटम बनता है तो इस स्टॉक में तेजी आ सकती है और मुझे लगता है कि तीन सौ सैंतीस अड़तीस के ऊपर मोमेंटम ज़्यादा तेज बन सकता है इस स्टॉक में, तो वो लेवल ध्यान रखें तो मोमेंटम कहाँ से पिक होगा और उसके बाद इसमें जल्दी से बहुत ही कम दिनों में हो सकता है कि ये टारगेट आपको मिल जाए।
तो तीन सौ सैंतीस, तीन सौ अड़तीस ये ब्रेकआउट पॉइंट है जहां से शेयर में हो सकता है कि बड़ी या तेज रैली आती हुई नजर आए। तो यहाँ पे जैसे ही ये लेवल पार होगा तो तीन सौ बहत्तर, तीन सौ पचहत्तर तक के जो लेवल्स हैं वो स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। वैसे अगर आप लंबी अवधि के लिए चाहें तो गिरावट पर, यानी कि कोई भी अगर फॉल आता है शेयर में तो वहाँ पे लंबी अवधि के लिए स्टॉक को एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। तो JSW Infra में आपको करके चलनी है खरीदारी। तो चुन चुन के को यहीं पे समेटते हैं। तो सर बहुत बहुत धन्यवाद आज हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। बाजार में हम देख रहे हैं कि नए हाइज लगते हुए दिखे हैं, लेकिन कई सारे ऐसे स्टॉक हैं जहां पे हमने बातचीत करी है, जहां पे आपने भी रिकमेंडेशंस दिए हैं दूर रहने की या तो फिर होल्ड करने की। कोई डिस्क्लोजर्स और जो आप शेयर करना चाहेंगे जाने से पहले?
देखिए, जब जब ध्यान आया मैंने डिस्क्लोजर उसी समय दिया कि ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में है या नहीं है। उस तरह से वेस्टेड इंटरेस्ट डेफिनेटली हम लोग का रहता है क्योंकि हम लोग ट्रेड भी करते हैं मार्केट में। आ, तो कभी भी आप अगर पैसे लगाएं तो अपने जो है फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर इसके बारे में ठोक बजाकर देख लें कि स्टॉक कैसा है और इसमें कितने प्रॉस्पेक्ट हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद sir, thank you so much आज हमारे साथ जुड़ने के लिए, और चुन चुन के जो स्टॉक आपने बताया उसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Thank you. Thank you.
तो सौदा मुनाफे का हमारा खास सेगमेंट जिसमें HDFC SKY की ओर से हर दिन आपके लिए हम लेकर आते हैं एक शानदार कॉल। इस कॉल को बताने के लिए आज मेरे परम मित्र और सहयोगी विवेक मित्तल जी हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो चुके हैं। विवेक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। बताइए कौन सा शेयर है जो कि आज HDFC SKY की ओर से रिकमेंड किया जा रहा है?
शुक्रिया संदीप जी। और HDFC SKY की तरफ से आज जो ट्रेडिंग कॉल है, जो आज एक इन्वेस्टमेंट के लिए कॉल है, इनफैक्ट ये है Fortis, जहां पर कि उन्होंने जो लक्ष्य दिए हैं वो छः सौ छियालीस रुपये के लिए दिए हैं और बाय रिकमेंडेशन पाँच सौ इक्यावन रुपये के भाव पर दी गई है। अगर हम देखें तो इसका होल्डिंग पीरियड जो रहेगा वो ग्यारह सितंबर 2025 तक रहेगा, यानी कि करीब करीब आपको ये कॉल एक साल के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखना है और इस पर जो पोटेंशियल रिटर्न मिलेगा आपको करीब सवा सत्रह परसेंट का मिलेगा। तो एक साल के लिए कॉल करीब सवा सत्रह परसेंट का रिटर्न इस कॉल पर आपको देखने के लिए मिल सकता है। एक फंडामेंटल कॉल है। अगर हम देखें तो ये trading calls HDFC SKY app का एक फीचर है जहां आप HDFC SKY की in house expert research team से रिकमेंडेशन ले सकते हैं। साथ ही स्क्रीन पर दिए क्यूआर कोड की मदद से आप HDFC SKY के ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करके HDFC SKY के साथ demat और trading account भी खोल सकते हैं।
चलिए विवेक भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये कॉल हमें बताने के लिए कि HDFC SKY की ओर से आज कौन सा वो स्टॉक है जो कि रिकमेंड किया जा रहा है खरीदारी के तौर पे। तो सौदा मुनाफे का हमारा खास सेगमेंट इसको यहीं पर समेटते हैं।